हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। यदि गवर्नमेंट स्कूल में जॉब करने का मौका मिलता है तो बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए। कस्तूरबा बालिका विद्यालय से वैकेंसी का नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें शैक्षिक और गैर शैक्षिक पदों पर वैकेंसी है। इसमें जो है सबसे अच्छी बात क्या रहती है कि आपको ना कोई एग्ज़ाम देना है, ना ही इंटरव्यू देना है और फीस भी नहीं देनी है। निःशुल्क आवेदन करना रहेगा। सभी राज्यों के कैंडिडेट जो है, जो विज्ञापन जारी किया गया है उसमें आवेदन कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिफिकेशन डाला जा चुका है। आवेदन का जो प्रारूप है, एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को वहीं पर मिलेगा। 8 अगस्त 2024 को जो है विज्ञापन जारी किया गया है। तो ये जो है नोटिफिकेशन कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बलरामपुर से वैकेंसी है। 8 अगस्त 2024 को एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। 25 अगस्त 2024 5 बजे तक जो है आवेदन आप कर सकते हैं। निःशुल्क आवेदन करना रहेगा। पहले यहाँ पर जो है शिक्षक शिक्षिका दोनों की वैकेंसी आती थी, अब जो है केवल महिला ही जो है इसमें आवेदन कर सकती हैं। तो ये जो है ट्वेल्थ तक के स्कूल हैं जिसमें केवल जो है गर्ल्स पढ़ती हैं और आवास की सुविधा भी जो है इसमें रहती है, चाहे टीचर्स हैं चाहे students हैं। तो आपको स्कूल में ही रहना होगा। जो पूर्णकालिक शिक्षिका रहेंगी, अंशकालिक शिक्षिका जैसे ही स्कूल का टाइम हो जाता है तो अपने घर जा सकते हैं। उसके बाद जो है लेखाकार की वैकेंसी है, मुख्य रसोइया की वैकेंसी है, सहायक रसोइया, चपरासी, ये सभी जो है महिला है, ठीक है, महिलाएँ ही जो है इसमें आवेदन करेंगी। पूर्णकालिक शिक्षिका में 24,200 SALARY पहले कम थी, अब जो है बढ़ा दी गई है। प्लस जो है यहाँ पर आवास की सुविधा आपको रहेगी। और इसमें उम्र सीमा जो है 25 से लेकर 45 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकती हैं। वैकेंसी पूर्णकालिक शिक्षिका में हिंदी और संस्कृत सब्जेक्ट की है, लैंग्वेज टीचर की वैकेंसी है। सामाजिक विषय के अंतर्गत वैकेंसी है जिसमें भूगोल, इतिहास या नागरिक शास्त्र, इसमें से एक विषय आपने ग्रेजुएशन पर तो पढ़ा होना चाहिए। साइंस टीचर की वैकेंसी है, ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए। तो ग्रेजुएशन के साथ में बीएड और ctet या आपके राज्य का टेट। कस्तूरबा विद्यालय में कई राज्य ऐसे हैं जो केवल अपने राज्य का टेट ही जो है मांगते हैं, स्टेट टेट आपका क्वालिफाई हो। यहाँ पर जो है बिल्कुल इन्होंने लिख दिया है कि ctet वाले जो है इसमें एलिजिबल हैं। मैथ्स की वैकेंसी है, ग्रेजुएशन प्लस बीएड और आपका ctet पेपर 2 क्वालिफाई होना चाहिए। ये पूर्णकालिक शिक्षिका की वैकेंसी थी। अभी अंशकालिक जो शिक्षिका है उसमें देखें 12,181 SALARY है, उम्र सीमा वही है 25 टू 45।
इसमें जो है ग्रेजुएट आप हों, कला, क्राफ्ट, संगीत, गृह शिल्प, साथ में जो है आपके पास डिग्री होनी चाहिए। कंप्यूटर शिक्षिका के लिए जो है प्रशिक्षित स्नातक, केवल ग्रेजुएशन। स्काउट गाइड एवं शारीरिक शिक्षा के लिए बीपीएड, सीपीएड, डीपीएड वाले अप्लाई करेंगे। लेखाकार के लिए कॉमर्स में आपका यहाँ पर कॉमर्स वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। साथ में एमएस ऑफिस पर काम करने की आपकी नॉलेज होनी चाहिए। सर्टिफिकेट नहीं मांग रहे हैं कंप्यूटर का, केवल ग्रेजुएट आप हैं कॉमर्स में और एमएस ऑफिस पर काम करने का आपको ज्ञान होना चाहिए। लेखाकार की जो SALARY है thirteen thousand six hundred seventy three. मुख्य रसोइया तो जो है इसमें पाक कला का ज्ञान यानी कि आपको खाना बनाने की कला आनी चाहिए, eight thousand five hundred seventy seven. तो बहुत सारी वैकेंसी निकली तो मुख्य रसोइया की SALARY जो है कम थी, इसमें जो है सही दिख रही है। एट्थ पास कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। सहायक रसोइया की SALARY थोड़ी सी कम है, six thousand four hundred thirty three, इसमें भी एट्थ पास। चपरासी की जो वैकेंसी है तो शारीरिक रूप से स्वास्थ्य, साइकिल चलाने का ज्ञान seven thousand one hundred forty seven इसमें SALARY रहेगी। ये भी महिला कैंडिडेट ही रहेगी। तो कुल जो है इसमें बीस नंबर ऑफ पोस्ट जो है बीस आई है। ये भी जो है कैटेगरी वाइज इनको बांटा गया है। इसमें जो है जनरल कैटेगरी की जो है आप देख सकते हैं, सोशल स्टडी में है, सामाजिक विज्ञान में दो वैकेंसी है अनरिजर्व कैटेगरी की, कला में है, ठीक है। तो कुल चार वैकेंसी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, बाकी जो है आरक्षित वर्ग के लिए। सबसे अधिक जो है दस वैकेंसी ये किस वर्ग में है, अनुसूचित जाति में। इसमें तीन वैकेंसी तो मैथ्स के टीचर्स के लिए है, ठीक है, और दो वैकेंसी लेखाकार के लिए। रिक्त पदों की संख्या जो है वो घट बढ़ सकती है। कंप्यूटर शिक्षक के लिए प्रशिक्षित स्नातक होना अनिवार्य है। उम्र बता दी आपको। केवल महिला अभ्यर्थियों का ही चयन किया जाएगा। सिलेक्शन कैसे रहेगा, तो सिलेक्शन जो है वो बिल्कुल कोई परीक्षा इंटरव्यू नहीं, केवल और केवल आपके क्वालिफिकेशन में, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में जितने मार्क्स हैं तो उसके आधार पर मेरिट निकाली जाएगी और आपका डायरेक्ट सिलेक्शन होगा। आवेदन पत्र आपको लेना है, अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी आपको लेनी है, उनके नीचे साइन करने हैं और रजिस्टर पोस्ट कर देना है जिला परियोजना कार्यालय समग्र शिक्षा या जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बलरामपुर उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश से ये वैकेंसी है 25 अगस्त 2024। बाहरी राज्य के कैंडिडेट जो हैं उत्तर प्रदेश से जो बाहर के हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसमें ctet मांगा गया है, ठीक है। u.p टेट आपने किया है या ctet आपने क्लियर किया है।
सभी चयनित शिक्षक शिक्षणेतर कर्मी 11 माह 29 दिन के अनुबंध पर रखे ही जाएंगे। तो इतने समय तक आप रहते हैं, उसके बाद ऐसा नहीं है कि इसके बाद आपको निकाल दिया जाएगा। दोबारा से जो है यहीं पर आप लोग जो है बने रहते हैं, ठीक है। संविदा का जो है नवीनीकरण किया जाता है, ये आप ध्यान में रखें। यहाँ पर जो है फ़िलहाल वैकेंसी जो है संविदा आधार पर ही आती है, पहले से संविदा के आधार पर ही आ रही है और इतने समय के लिए रखते हैं, फिर नेक्स्ट ईयर दोबारा से इस इतने समय के लिए रखते हैं, ऐसे ऐसे आगे बढ़ाते जाते हैं। तो यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं होती है ऐसे कि आपने जो है यहाँ पर आप सिलेक्ट हो गए तो अब आपको सोचना है कि कहीं जो है एक साल बाद हमें निकाल ना दे। काम आपको जो है प्रॉपर करना ही होगा। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में संविदा के आधार पर चयन हेतु आवेदन पत्र। अभी बहुत सारी वैकेंसी ऐसी भी हैं जहां आप संविदा आधार पर हैं, तो जब परमानेंट वैकेंसी है तो इन्हीं संविदा टीचर्स को लिया जाएगा, ये आपको ध्यान में रखना है। तो यही जो है आप लोगों को फिल करना है और भेज देना है दिए गए एड्रेस पर, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को दे दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।